जैसे कि आपको बताइए कि WhatsApp में हर महीने नए नए अपडेट्स आते रहते हैं नए नए फीचर्स ऐड होते रहते हैं और मैं पूरी कोशिश करता हूं कि उन सभी अपडेट के बारे में, उन सभी नए फीचर्स के बारे में आपको सारी जानकारी दूं ताकि आप WhatsApp को अच्छी तरीके से यूज कर पाएं। तो फिलहाल WhatsApp में कुछ नए फीचर्स ऐड हो चुके हैं और कुछ नए अपडेट्स ऐसे हैं जो रोल आउट हो रहे हैं, कुछ लोगों को मिल रहे हैं, कुछ लोगों को अभी तक नहीं मिले। तो वो कौन से सारे फीचर्स हैं, चलिए मैं आपको बताता हूं। मगर उसके पहले मैं आपसे एक ही बात कहना चाहूंगा, लास्ट वाले वीडियो में आपने बहुत ही कम लाइक किए थे यार, वीडियो को लाइक कर दिया करो और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो अगर आप डेली देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करो। तो अभी तक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को अभी लाइक कर दो। और इन सभी अपडेट में से, इन सभी फीचर्स में से कौन सा फीचर्स अभी तक आपको नहीं मिला, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताना। और अगर किसी डेडिकेट फीचर्स पर आप पूरा वीडियो चाहते हैं तो वो भी बताना कमेंट करके, उस पर भी हम वीडियो बना देंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम इरफान और आप देख रहे हैं itech. तो WhatsApp में जो सबसे पहला फीचर्स ऐड हुआ है वो है WhatsApp dialer. अब आपको WhatsApp में WhatsApp का खुद का एक डायलर देखने को मिलेगा और ये आपके बड़े काम आ सकता है। क्यों काम आ सकता है? देखिए, WhatsApp पर अगर हम किसी अननोन बंदे को मैसेज करना चाहते थे तो उस बंदे का नंबर हमें सेव करना पड़ता था। फॉर एग्जाम्पल कि अगर मैं आपको मेरा नंबर देता हूं और मैं आपसे कहूं कि आप मुझे WhatsApp पर मैसेज करें तो आपको क्या करना होगा, पहले आपको मेरा नंबर अपने फोन में सेव करना होगा। इसके बाद आप WhatsApp में जाकर मेरे नंबर को सर्च करके रिफ्रेश करके मुझे मैसेज करेंगे। तो ये दिक्कत कई लोगों को आती थी, तो अब ये दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि यहां पर अब आपको डायलर मिलेगा। जैसे आप डायलर पर जाएंगे, नंबर डालेंगे, सीधा आप उससे WhatsApp पर मैसेज कर पाएंगे। तो ये फीचर्स कैसे यूज करना है, चलो मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहले आप अपने WhatsApp को ओपन करें, नीचे की तरफ आपको ये कॉन्टैक्ट का आइकॉन दिखाई देगा, आप इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद ऊपर की तरफ आपको ये सर्च बार दिखाई देगा, आपको यहां पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहां पर आप देख सकते हैं WhatsApp dialer आ चुका है। अब सिंपल है, बस यहां पर आपको उस बंदे का कॉन्टैक्ट नंबर ऐड करना है। अगर वो कॉन्टैक्ट नंबर WhatsApp पर अवेलेबल है तो सीधा उसका यहां पर आपको WhatsApp दिखाई देगा और आप सीधे WhatsApp पर चैट कर सकते हैं। इसके बाद का जो WhatsApp में फीचर्स ऐड हुआ है वो है फोटो क्वालिटी को लेकर। देखिए, आपको बताया होगा कि अब हम WhatsApp पर हाई क्वालिटी फोटो शेयर कर सकते हैं। उसके लिए बस हमें फोटो शेयर करने के वक्त ऊपर एचडी वाले आइकॉन पे क्लिक करना होता था। अब जब भी आप एचडी वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे तो फोटो की जो ओरिजिनल साइज है, चाहे वो 4K हो, 8K हो, उसी साइज में ही फोटो शेयर हो जाएगा। मगर क्या है ना, हर बार फोटो शेयर करने पर हमें एचडी क्वालिटी पे टैप करना होता था, तो ये बहुत दिक्कत आती थी। अब ये दिक्कत का सॉल्यूशन आ चुका है। अब यहां पर आपको एक ऐसा ऑप्शन मिलता है जिसमें आप कभी भी किसी को भी आप फोटो शेयर करेंगे वो एचडी क्वालिटी में ही जाएगा। तो ये फीचर्स आपको कहां मिलेगा, चलिए मैं आपको बताता हूं। तो इसके लिए आपको अपने WhatsApp को ओपन करना है। राइट साइड पर आपको तीन डॉट दिखाई देंगे, सिंपल आप यहां पर क्लिक करें। इसके बाद आपको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहां पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्टोरेज एंड डेटा के नाम से। सिंपल आप यहां पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहां पर आ चुका है मीडिया अपलोड क्वालिटी। तो सिंपल आप यहां पर क्लिक करके एचडी क्वालिटी को सिलेक्ट कर लें और सेव कर लें। इसके बाद का जो WhatsApp में फीचर्स ऐड हुआ है जिसे अभी आप यूज कर सकते हैं, और ये फीचर्स आपके स्मार्टफोन की स्टोरेज बचाएगा। कैसे? देखिए, अभी तक आपने WhatsApp में कई सारे ग्रुप को ज्वाइन करके रखा होगा और कई सारे ऐसे ग्रुप हैं जो daily photo, video, audio file डालते ही रहते हैं, डालते ही रहते हैं, और इस चक्कर के अंदर हमारे स्मार्टफोन की स्टोरेज भी फुल हो जाती है क्योंकि इतनी सारी फाइलें आती है, कभी-कभी तो हम देखते भी नहीं है, बट क्या है ना कि स्मार्टफोन की स्टोरेज फुल हो जाती है, या फिर मैं कहूं कि WhatsApp का जो स्टोरेज डेटा है वो फुल हो जाता है। तो इस चीज से बचने के लिए WhatsApp ने एक नया फीचर्स ऐड किया है, जहां पर आप डिसअपियरिंग मैसेज का यूज करके उन सभी फाइलों को डिलीट कर सकते हैं टाइम टू टाइम। यानी कि फॉर एग्जांपल कि अगर आप किसी ग्रुप में ज्वाइन है, अब वो ग्रुप डेली आपको फोटो वीडियो डालता रहता है और आप चाहते हैं कि यार 24 आवर्स के बाद ये सारे फोटो और वीडियो जो इन्होंने डाले हैं वो सारे अपने आप डिलीट हो जाने चाहिए, ग्रुप जो है वो एकदम क्लीन होना चाहिए, तो आप इस फीचर्स का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइम लिमिट दी है, अपने हिसाब से आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो कैसे इस फीचर्स को यूज करना है चलो मैं आपको बताता हूं। तो इस फीचर्स को यूज करने के लिए सिंपल आप अपने WhatsApp को ओपन करें, राइट साइड के तीन डॉट पे क्लिक करें, यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्टोरेज एंड डेटा के नाम से। सिंपल है, आप इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऊपर देखने को मिल जाएगा मैनेज स्टोरेज, तो सिंपल आप यहाँ पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं टर्न ऑन डिसअपियरिंग मैसेजेस, तो सिंपल आप यहाँ पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक फीचर्स देखने को मिल जाएगा set for your current chats, तो सिंपल आप यहाँ पर क्लिक करें। अब यहाँ पर आप उस नंबर को या फिर उस ग्रुप को सिलेक्ट कर लें जहां पर आपको ढेर सारे फालतू के मैसेज, फोटो, वीडियोस वगैरह आते रहते हैं। मगर एक बात का ध्यान रखना कि आप उन सभी मैसेज को, उन सभी फोटोज को कब डिलीट करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको डिसअपियरिंग मैसेज के टाइमर को भी सेट करना होगा। सिंपल आप यहाँ पर क्लिक करें और यहाँ से आप अपना टाइमर सेट कर दें कि 24 घंटे में ये डिलीट हो जाना चाहिए, 7 दिन में डिलीट हो जाना चाहिए या फिर 90 दिन में। इसके बाद का जो WhatsApp में फीचर्स ऐड हुआ ये मेरा फेवरेट है, और फेवरेट इसलिए क्योंकि ये फेवरेट ही है, क्योंकि ये फीचर्स के बारे में मैंने पहले भी बताया था, बट अभी भी कुछ लोगों को इस फीचर्स के बारे में समझ में नहीं आया है, इसलिए मैं दोबारा से एक बार बता रहा हूं। ये बहुत ही कमाल का फीचर्स है। देखिए पहले क्या होता था ना कि अगर कोई WhatsApp पर मैसेज करता है या फिर ग्रुप होते हैं तो हमें ढूंढना पड़ता था। अब यहां पर आपको कैटेगरी मिल जाती है और कैटेगरी के हिसाब से आप देख सकते हैं कि किन किन मैसेज को आपने नहीं देखा, कितने ग्रुप में आप ज्वाइन है, और सबसे कमाल का फीचर्स है फेवरेट का, यानी कि डेली जिस बंदे के साथ या फिर जिस लड़की के साथ, जिसके साथ भी आप डेली चैट करते हो और उसका नंबर कभी-कभी नीचे चला जाता है, ऊपर चला जाता है, तो आप उन्हें फेवरेट में ऐड कर लीजिए। इसके बाद फेवरेट की कैटेगरी में आप जाएंगे तो आपको उन सभी लोगों की लिस्ट दिखाई देगी। तो इस फीचर्स को कैसे यूज करना है चलो मैं आपको बताता हूं। इस फीचर्स को यूज करने के लिए सिंपल आप अपने WhatsApp को ओपन करें और स्क्रॉल डाउन करें। डाउन करने पर यहां पर आपको चार तरह की कैटेगरी देखने को मिल जाएगी। एक है ऑल, इसके बाद है अनरीड, फेवरेट्स और ग्रुप। अगर आप उन मैसेज को देखना चाहते हैं जिसे अभी तक आपने देखा ही नहीं है, रीड ही नहीं किया, तो सिंपल आप अनरीड पे क्लिक करें, वो सारे मैसेज आपको यहां पर दिखाई देंगे। और अगर आपने किसी को फेवरेट्स में ऐड किया है तो वो आपको यहां पर दिखाई देंगे। और सिर्फ और सिर्फ आप ग्रुप्स को देखना चाहते हैं तो सिंपल आपको ग्रुप्स पे क्लिक करना है। बट फिलहाल अभी हम बात करें फेवरेट्स की, तो सिंपल आपको फेवरेट्स में जाना है और यहां पर आप अपने हिसाब से फेवरेट नंबर को ऐड कर सकते हैं। इसके लिए सिंपल आपको मैनेज फेवरेट्स पे जाना है और यहां पर आपको ऐड फेवरेट पे जाकर उन सभी नंबर को ऐड करना है जिन्हें आप फेवरेट्स में रखना चाहते हैं। इसके बाद का जो WhatsApp में फीचर्स आने वाला है, आने वाला है ये फीचर्स, और वो है ट्रांसलेट को लेकर। देखिए क्या है ना कि कभी कोई इंग्लिश झाड़ता है, कभी कोई हिंदी भी झाड़ता है, कभी कोई बंगाली भी है, मराठी भी है, इंडिया में अलग अलग लैंग्वेज है और इंटरनेशनल लैंग्वेज की बात करें तो और भी बहुत ज्यादा लैंग्वेज है। तो देखिए, अब अगर कोई भी बंदा आपको किसी दूसरी लैंग्वेज से मैसेज करता है, जैसे कि अगर किसी ने आपको अंग्रेजी में मैसेज किया है और आप चाहते हैं कि वो मैसेज जैसे आपको मिले तो वो सीधा हिंदी में कन्वर्ट हो जाना चाहिए बिना किसी ऐप से, मतलब कुछ एक्स्ट्रा ऐड कुछ करना नहीं है, हमें कोई थर्ड पार्टी ऐप भी इंस्टॉल नहीं करनी है, अपने आप ही WhatsApp उसे हिंदी में ट्रांसलेट करके हमें दे दे। तो ये फीचर्स बेहद ही जल्द आने वाला है और ये काफी कमाल का, और मैं तो कहता हूं कि गेम चेंजर फीचर्स है, क्योंकि अब क्या होगा ना कि आप किसी भी बंदे से बात कर सकते हैं किसी भी लैंग्वेज में, कोई टेंशन ही नहीं। अगर कोई अंग्रेजी में मैसेज कर रहा है सीधा हिंदी में पता चल जाएगा, और अगर आप हिंदी में सामने वाले को मैसेज कर रहे हैं और वो भी इस फीचर्स को यूज करेगा तो वो अंग्रेजी में हो जाएगा। तो ये फीचर्स बेहद जल्द आने वाला है। इसके बाद का जो WhatsApp में फीचर्स आने वाला है ये मोबाइल वालों के लिए कम, कंप्यूटर वालों के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है, क्योंकि आपको पता ही होगा कि अगर हम पीसी में, लैपटॉप में अगर WhatsApp यूज करना चाहते हैं तो हम WhatsApp वेब का यूज करते हैं। तो अब WhatsApp वेब को यूज करने के लिए आपको नंबर की जरूरत नहीं है, आप यूजर नेम के थ्रू WhatsApp वेब को यूज कर पाएंगे और सिर्फ और सिर्फ WhatsApp वेब ही यूजर नेम के थ्रू यूज होगा। नॉर्मल हमारा जो WhatsApp है इसमें यूजर नेम नहीं आएगा। हालांकि पहले न्यूज ये आई थी कि अब आपको आपके मोबाइल में भी यूजर नेम लगाना होगा, बट अब मोबाइल की बात यहां पर नहीं हो रही है। यहां पर खुलासा हो चुका है कि WhatsApp वेब के अंदर यूजर नेम के थ्रू आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और चैट कर सकते हैं। ये फीचर्स बेहद ही जल्द आएगा। यहां पर मैं आपको एक न्यूज आर्टिकल भी दिखा देता हूं। अब जो मैं आपको WhatsApp के नए फीचर्स के बारे में बताऊंगा ये आपका दिल खुश कर देगा। अब होगा ये कि आप WhatsApp पर किसी भी तरह की फाइल को बिना इंटरनेट के भी शेयर कर सकते हैं। यस, अब ये फीचर्स आने वाला है, रोल आउट भी हो रहा है, कुछ लोगों को मिला है, कुछ लोगों को नहीं मिला, आपको मिला या नहीं मिला आप देख लेना। बट यहां पर एक बात तो क्लियर है कि अब बिना इंटरनेट के भी आप WhatsApp पर किसी को भी फाइल शेयर कर सकते हैं। एक तरह से कहें तो WhatsApp आपका जेंडर जापिया बनने वाला है। होगा ये कि अगर आपके WhatsApp में कोई मीडिया फाइल है और आपको वो पूरी मीडिया फाइल किसी दूसरे WhatsApp नंबर पर डालनी है, तो क्या है ना, अभी तो आप इंटरनेट के थ्रू ही डालेंगे, बट अगर वो बंदा आपके करीब है तो एक सिंपल बारकोड स्कैन करके आप सीधा वाया ब्लूटूथ या फिर वाईफाई, जो भी फीचर्स इसके साथ जुड़ा होगा उस फीचर्स की मदद से आप सीधा फाइल शेयर कर पाएंगे। आसान शब्दों में कहें तो आप ऑफलाइन जैसे हम मीडिया शेयर करते हैं ना जापिया से या जेंडर से, उस तरह से ही अब आप फाइल शेयर कर पाएंगे WhatsApp के थ्रू। चलो ये भी अच्छा फीचर्स है। वैसे इन सभी फीचर्स के बारे में आपकी क्या राय है आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। अच्छा जाइएगा मत, अभी एक और फीचर्स है जिसके बारे में आपको बता दूं जो रोल आउट हो रहा है, कुछ लोगों को मिल रहा है, और वो है ट्रांसफर चैट। यस, आप चैट को ट्रांसफर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कि आपको एक पूरी की पूरी चैट ट्रांसफर करनी है किसी दूसरे डिवाइस में। अब यहां पर क्लियर नहीं हुआ है कि आप अपनी चैट किसी दूसरे के WhatsApp पर शेयर कर रहे हैं या फिर अपने नए डिवाइस में ट्रांसफर कर रहे हैं, ये अभी क्लियर नहीं हो रहा है। बस बात यह आ रही है कि यहां पर आप अपनी चैट को ट्रांसफर कर सकते हैं, पूरी की पूरी चैट को। फॉर एग्जाम्पल कि अगर मैंने किसी के साथ बात की, वो पूरी की पूरी चैट है, अब वो सारी की सारी चैट मुझे ट्रांसफर करनी है, तो यहां पर इस फीचर्स का यूज करके मैं वो सारी चैट ट्रांसफर कर पाऊंगा।
अब देखो ये फीचर्स वैसे तो काफी कमाल का है, बट इसका यूज लोग कैसे करते हैं वो तो लोगों पे ही डिपेंड करता है। तो चलिए आज के ये सारे अपडेट तो खत्म हो गए, बट एक चीज खत्म नहीं होने वाली है और वो है WhatsApp के अपडेट आते ही रहेंगे, आते ही रहेंगे और हम वीडियोस बनाते रहेंगे। तो देखो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक अपना ध्यान रखना दोस्तों, टेक केयर, बाय।